रांची में उलगुलान डीलिस्टिंग महारैली का हुआ उद्घाटन, हजारों की भीड़ जुटी। उलगुलान डीलिस्टिंग महारैली की शुरुआत हो गई है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ RSS की विंग जनजाति सुरक्षा मंच द्वारा morabadi maidan में डीलिस्टिंग रैली में भारी संख्या आदिवासी हिस्सा ले रहे हैं। रैली में मुख्य रूप से पूर्व लोकसभा उपाध्यक्ष कड़िया मुंडा, पूर्व मंत्री गणेश राम भगत और जलाल पाहन शामिल है। रैली में अब तक लगभग 5000 लोगों की संख्या भी देखी जा रही है, जबकि लोगों के आने का सिलसिला जारी है। इस रैली में झारखंड के अलग अलग जिलों से लोग आए हैं। रैली में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के लोग भी शामिल हैं। इस रैली के माध्यम से केंद्र और राज्य सरकार के धर्म परिवर्तन करके ईसाई बन चुके आदिवासियों को ST सूची से बाहर करने और ST को मिलने वाले सभी लाभ और अधिकार से वंचित करने के लिए कानून बनाने की मांग की जानी है।
लड़ाई लिया लड़ा है रोहतासगढ़ में और वहाँ से भगाया है लोग। आज अंग्रेज को जो है भगाने के लिए हमारे महापुरुषों ने जो है अपना बलिदान दे दिया। जैसे बिरसा मुंडा हुआ, उसके बाद में सिद्धू कानू हुए, ये सारे हमारे महापुरुषों ने जो है अंग्रेज को भगाने के लिए। हम बताते हैं आज जो हमारे संस्कृति परंपरा को नष्ट करने के लिए इन लोग लगे हुए हैं। हम लगने नहीं देंगे और उसको ख़त्म होने नहीं देंगे। आज हमारे जो है आदिवासियों का, हमारे जो है जनजातियों का आरक्षण ले रहे हैं, उसको बंद होना चाहिए। ये जो है इसके पीछे जो है ये अंग्रेज है, इसके पीछे ईसाई मशीनरी लोग हैं। इन लोग जो है प्रलोभन दे करके जो है धर्म परिवर्तन कर रहे हैं। हम धुरवा रांची से हैं। हाँ, जय मंत्री उरांव, झारखंड आदिवासी सरना विकास समिति के उपाध्यक्ष हैं।
रैली में और भी लोगों के आने का इंतजार किया जा रहा है। बता दें कि डीलिस्टिंग रैली का कुछ आदिवासी संगठन इसका विरोध करते भी रहे हैं। रैली में बीजेपी नेता मंच के नीचे बैठे हैं। उनमें गंगोत्री खुजूर, विमला प्रधान, सुदर्शन भगत, समीर उड़ाव, रघुनाथ पांडे, सुबोध सिंह गुड्डू एवं के के गुप्ता सहित कई भाजपा नेता मंच के नीचे बैठे हुए हैं। चूंकि ये कार्यक्रम RSS से जुड़े जनजातीय सुरक्षा मंच का है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।